My dear students, once again I welcome to all of you in Dr. S. Chandra Online Classes for Education. मेरे प्रिय विद्यार्थियों, मैं आप सभी लोगों का एक बार फिर से Doctor S Chandra online classes for education में स्वागत करता हूं। आप सभी का हार्दिक स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। प्रिय विद्यार्थियों, पंडित, पं. दीन दयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय गोरखपुर के जो B.Ed के विद्यार्थी हैं उनके लिए सेकेंड सेमेस्टर में एक पेपर चलता है जिसका कोड है EDUBED – 107, जिसका नाम है Assessment of Teaching and Learning, अर्थात शिक्षण एवं अधिगम का आकलन। इस पेपर में जो सेमेस्टर सिस्टम है इसमें जो है ऑब्जेक्टिव और रिटन दोनों प्रश्न पूछे जाते हैं। तो जो ऑब्जेक्टिव या मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पूछे जाएंगे उसका अभ्यास हम सभी लोग इस वीडियो में करेंगे और 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों का अभ्यास करेंगे आज की इस क्लास में, इस वीडियो में, जो संबंधित होंगे आपके पेपर EDUBED – 107 second semester का जो पेपर है जिसका नाम है Assessment of Teaching and Learning या शिक्षण एवं अधिगम का आकलन। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं और आज हम सभी लोग 20 very important multiple choice questions based on your EDUBED – 107 question paper that's name is Assessment of Teaching and Learning, अर्थात Assessment of Teaching and Learning जो आपका पेपर है शिक्षण एवं अधिगम का आकलन, उससे संबंधित 20 महत्वपूर्ण मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का अभ्यास करेंगे। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, द क्वेश्चन नंबर 1। प्रश्न है assessment is a process of, या आकलन एक प्रक्रिया है। योर ऑप्शंस आर फर्स्ट, आकलन एक संरचनात्मक प्रक्रिया है, आकलन एक योगात्मक प्रक्रिया है, या उपर्युक्त दोनों है, संरचनात्मक एवं योगात्मक, या उपर्युक्त दोनों में से कोई नहीं। Assessment is a formative process, assessment is a summative process, और assessment is both formative and summative process, और नन ऑफ द एबव। तो डियर स्टूडेंट्स, यदि आपने असेसमेंट के बारे में पढ़ा होगा, आकलन के बारे में पढ़ा होगा, तो जो आकलन की प्रक्रिया होती है वो संरचनात्मक होती है और योगात्मक भी होती है। तो इस तरह से दोनों सही है। So here the C option is the right option, both above both या उपर्युक्त दोनों। जो यहाँ पे सी ऑप्शन है, C option is the right option, उपर्युक्त दोनों या both of the above, A and B. Next question, question number 2, प्रश्न संख्या 2। प्रश्न है चर का शाब्दिक अर्थ होता है, the verbal और literal meaning of variable is, and your options are A जो स्थिर रहे या those who remain stable, B जो स्थिर न रहे या who does not remain constant या स्टेबल, सी जो बदलती रहे that keeps changing, and B, uh, D है B and C दोनों अर्थात बोथ बी एंड सी। तो डियर स्टूडेंट्स, वेरिएबल्स के बारे में हम लोगों ने प-, चर्चा किया है, पढ़ा है। चर का क्या शाब्दिक अर्थ होता है? चर का या वर-, अ, वेरिएबल्स का अर्थ होता है जो स्थिर ना रहे या जो बदलती रहे। So here the A option जो है वो गलत है। बी ऑप्शन जो स्थिर ना रहे, that is who does not remain constant और स्टेबल, है सही है। जो बदलती रहे that keeps changing, यह भी सही है। So here the D option that is B and C both is right option. तो बी और सी दोनों यहाँ पे सही है, इसलिए डी विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 3, प्रश्न संख्या 3। प्रश्न है, मूल्यांकन एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे सही ढंग से किसी वस्तु का मापन किया जा सकता है। यह, अ, किसका कथन है? यह कथन किसका है? Evaluation is a process of ascertaining और judging the value और amount of something by careful appraisal, it's whose statement. यह स्टेटमेंट किसने दिया है कि evaluation is a process of ascertaining और जजिंग द वैल्यू और amount of something by careful purpose, या मूल्यांकन एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे सही ढंग से किसी वस्तु का मापन किया जा सकता है। यह स्टेटमेंट किसका है? Your options are A Adams, B Kothari commission, C Goods या डी रेमर्स व गेज। तो डियर स्टूडेंट्स, एडम्स का नहीं है, कोठारी कमीशन का भी नहीं, रेमर्स एंड गेज का भी नहीं है। It is the statement of Goods. Goods ने कहा है कि मूल्यांकन एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे सही ढंग से किसी वस्तु का मापन किया जा सकता है। According to Goods, evaluation is a process of, uh, of ascertaining और जजिंग the value और amount of something by careful appraisal. Now the next question, question number 4, प्रश्न संख्या 4 आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन इज, आकलन से तात्पर्य किसी व्यक्ति या समूह के बारे में सूचना संग्रहण, विश्लेषण एवं उनका अर्थ निकालने की प्रक्रिया से है जिससे किसी व्यक्ति के बारे में अनुदेशात्मक, निर्देशात्मक अथवा प्रशासनिक निर्णय लिए जा सकें। यह स्टेटमेंट या यह कथन किसका है? Assessment refers to the process of gathering, analyzing and interpreting informations in order to make instructional, administrative and or, or guidance decision about or, or for an individual. यह स्टेटमेंट किसका है? Whose statement is assessment refers to the process of gathering, analyzing and interpreting information in order to make instructional, administrative and guidance decisions about or for an individual. यह कथन किसका है कि आकलन से तात्पर्य किसी व्यक्ति या समूह के बारे में सूचना संग्रहण, विश्लेषण एवं उनका अर्थ निकालने की प्रक्रिया से है जिससे किसी व्यक्ति के बारे में अनुदेशात्मक, निर्देशात्मक अथवा प्रशासनिक निर्णय लिए जा सकें। और आपके ऑप्शन हैं ए वालेस, लार्सन और एलेक्सनिन का, बी गुडविन का, सी गुड्स का एंड डी रेमर्स व गेज का। तो डियर स्टूडेंट्स, किसका स्टेटमेंट है, किसने कहा है, स्टेटमेंट किसने दिया है? That is according to Wallace, Larson and Alexnin. So here the A option is the right option, Wallace, Larson और एक्सल, एक्सल, एक्सनीन।
According to Wallace, Larson uh, and Aksanin, assessment refers to the process of gathering, analyzing and interpreting information in order to make instructional, administrative and guidance decisions about an individual or for an individual. Now the next question, question number 5. प्रश्न संख्या 5. Question is the concept of measurement is, मापन का प्रत्यय है। And your options are A modern concept या आधुनिक प्रत्यय, बी मिडवल कंसेप्ट या मध्यकालीन प्रत्यय, सी एंशिएंट कंसेप्ट और प्राचीन प्रत्यय, एंड डी लेटेस्ट कंसेप्ट और नवीन प्रत्यय। तो डियर स्टूडेंट्स, जो मापन की क्रिया है, जो मापन का प्रत्यय है वो क्या है? ये कोई लेटेस्ट नहीं है, मॉडर्न नहीं है, मिडवल नहीं है, बल्कि क्या है? It is an ancient concept या प्राचीन प्रत्यय है। प्राचीन काल से ही मापन की क्रिया करते आ रहे हैं। Now the next question, question number 6, प्रश्न संख्या 6 आपकी स्क्रीन पर। Question is the nature of evaluation is, मूल्यांकन की प्रकृति है। And your options are A qualitative या गुणात्मक, बी क्वांटिटेटिव या परिमाणात्मक, C both of the above that is qualitative and quantitative अर्थात उपयुक्त दोनों गुणात्मक और परिमाणात्मक, and D is none of the above या उपयुक्त दोनों में से कोई नहीं। तो dear students, the nature of evaluation या मूल्यांकन की जो प्रकृति होती है वह क्वालिटेटिव या गुणात्मक होती है और साथ ही साथ क्वांटिटेटिव या परिमाणात्मक भी होती है। So here the C option is the right option. यहाँ पे जो सी ऑप्शन है आपका सही है। The nature of evaluation is qualitative as well as quantitative. मूल्यांकन की प्रकृति गुणात्मक और परिमाणात्मक दोनों है। Now the next question, question number 7, प्रश्न संख्या 7। Question is on your screen. The question is पुस्तकों में पृष्ठों की संख्या उदाहरण है। The number of pages in any book is the example of, जो पुस्तक में पृष्ठ होते हैं, number of pages in any book is the example of, and your options are A qualitative measurement और गुणात्मक मापन का, बी कंटिन्यूअस वेरिएबल्स या सतत चर का, सी डिस्क्रीट वेरिएबल्स या असतत चर का, एंड डी पुस्तकों में पृष्ठों की संख्या चर ही नहीं है। The number of pages in any book is not any variable. तो डियर स्टूडेंट्स, पुस्तकों में पृष्ठों की संख्या किस चीज़ का उदाहरण है? यह गुणात्मक मापन का उदाहरण नहीं है। पुस्तकों में पृष्ठों की संख्या जो होती है वो चर होती है, इसलिए डी ऑप्शन भी गलत है। लेकिन वो कॉन्टिन्यूअस चर नहीं होती है, सतत चर नहीं होती, बल्कि क्या होती है, वो असतत चर होती है, डिस्क्रीट वेरिएबल्स होती है। So here the C option is the right option, असतत चर और discrete variables. Now the next question, question number 8, प्रश्न संख्या 8 आपकी स्क्रीन पर। प्रश्न है what are the characteristics of a good test और characteristics of a good test is और आर, अच्छे परीक्षण की विशेषता है। And your options are A reliability या विश्वसनीयता, बी वैलिडिटी या वैधता, C objectivity या वस्तुनिष्ठता, and D all of the above या उपर्युक्त सभी या ये सभी। तो डियर स्टूडेंट्स, जब हम लोगों ने अध्ययन किया है टूल्स के बारे में, टेस्ट के बारे में, तो हमने देखा था कि एक गुड टेस्ट उसको हम कहते हैं जिसमें रिलायबिलिटी हो, विश्वसनीयता हो, जिसकी वैलिडिटी या वैधता भी हो, जिसमें वो ऑब्जेक्टिविटी या वस्तुनिष्ठता भी हो। तो इस तरह से यहाँ पे जो डी ऑप्शन है, D option is the right option. एक अच्छे परीक्षण में विश्वसनीयता, वैधता, वस्तुनिष्ठता ये तीनों होती है, या एक गुड टेस्ट में रिलायबिलिटी, वैलिडिटी और ऑब्जेक्टिविटी ये तीनों होती है। So here the D option is the right option, all of the above. Now the next question, question number 9, प्रश्न संख्या 9 आपकी स्क्रीन पर प्रश्न है, मूल्यांकन के अंदर व्यक्ति या समाज अथवा दोनों में जो उत्तम या वांछनीय हो उसे मानकर चला जाता है। Evaluation assumes a purpose or an idea of what is good or desirable from standpoint of the individual or society or both. Whose statement is? यह स्टेटमेंट, यह कथन किसका है कि मूल्यांकन के अंदर व्यक्ति या समाज अथवा दोनों में जो उत्तम या वांछनीय हो उसको मानकर चला जाता है। Who said that evaluation assumes a purpose or an idea of what is good or desirable from standpoint of the individual or society or both. And your options are A. Adams, B. Kothari Commission, C. Goods and D. Reimers and Gage. Reimers व गेज का, कोठारी कमीशन का, गुड्स का और एडम्स का। तो डियर स्टूडेंट्स, यह जो स्टेटमेंट है यह किसका है? It, uh, this statement is of Reimers and Gage. Reimers और गेज का यह स्टेटमेंट है, यह कथन है। रेमर्स एवं गेज ने कहा कि मूल्यांकन के अंदर व्यक्ति या समाज अथवा दोनों में जो उत्तम या वांछनीय हो उसको मानकर चला जाता है। According to Reimers and Gage, evaluation assumes a purpose or an idea of what is good or desirable from standpoint of the individual or society or both. So here the D option is the right option. Now the next question, question number 10, प्रश्न संख्या 10। Question is measurement is या मापन होता है। And your options are measurement is physical, measurement is non-physical, measurement is both physical and non-physical, and the D is none of the above. अर्थात मापन भौतिक होता है, मापन अभौतिक होता है, मापन भौतिक और अभौतिक दोनों होता है, या मापन दोनों में से कोई नहीं होता। तो डियर स्टूडेंट्स क्या होगा? मापन कैसा होता है? भौतिक भी होता है, फिजिकल भी होता है और अभौतिक भी होता है, नॉन फिजिकल भी होता है। So here the C option is the right option. Measurement is both physical and non physical. मापन जो है भौतिक और अभौतिक दोनों है, इसलिए यहाँ पे C option is the right option. Now the next question, question number 11, प्रश्न संख्या 11। The question is the characteristics of assessment is और आर, आकलन की विशेषता है। And your options are A utility और उपयोगिता, बी वैलिडिटी या वैधता, सी व्यवहारिकता या प्रैक्टिकलिटी, एंड डी ऑल ऑफ द एबव या उपरोक्त सभी। तो आकलन की क्या विशेषता है डियर स्टूडेंट्स? आकलन की विशेषता या असेसमेंट की जो करैक्टरिस्टिक्स है उसमें यूटिलिटी या उपयोगिता होनी चाहिए, उसमें वैधता या वैलिडिटी भी होनी चाहिए और वो प्रैक्टिकल भी होना चाहिए, व्यवहारिक भी होना चाहिए। So here the D option is right option, all of the above या उपरोक्त सभी। Now the next question, question number 12, प्रश्न संख्या 12। प्रश्न है which variable is also called as segmented variable? किस चर को खंडित चर भी कहते हैं? And your options are A qualitative variable या गुणात्मक चर को, बी क्वांटिटेटिव वेरिएबल या मात्रात्मक चर को, सी कंटिन्यूअस वेरिएबल या सतत चर को, एंड डी डिस्क्रीट वेरिएबल या असतत चर को। तो dear students, which variable is also called segmented variable या किस चर को खंडित चर भी कहा जाता है? तो क्वालिटेटिव नहीं, क्वांटिटेटिव नहीं, कंटिन्यूअस नहीं, बल्कि डिस्क्रीट वेरिएबल या असतत चर को वी कॉल सेगमेंटेड वेरिएबल्स या खंडित चर। असतत चर को हम खंडित चर कहते हैं या डिस्क्रीट वेरिएबल्स को we call it segmented variables. So here the D option is the right option, जो डी विकल्प वो आपका सही है। Now the next question, question number 13, प्रश्न संख्या 13, असेसमेंट मींस या आकलन का आशय है। And your options are A सूचनाओं को एकत्रित करने की प्रक्रिया, इंफॉर्मेशन गैदरिंग प्रोसेस, बी आंकड़ों को एकत्रित करने की प्रक्रिया, the process of collecting data, C संग्रहण करने की प्रक्रिया, process of collecting, and D none of the above या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आकलन का आशय क्या होता है? असेसमेंट हम क्या करते हैं? संग्रहण करने की प्रक्रिया नहीं है, आंकड़ों को एकत्रित करने की भी प्रक्रिया नहीं, बल्कि क्या है? सूचनाओं को एकत्रित करने की प्रक्रिया है। It is the information gathering process. So here the A option is the right option. Assessment means information gathering process या आकलन का आशय सूचनाओं को एकत्रित करने की प्रक्रिया से है। Now the next question, question number 14, प्रश्न संख्या 14। प्रश्न है उपलब्ध परीक्षा प्राप्तांक के आधार पर छात्रों को विभिन्न समूहों में विभाजित करना है। क्लासिफिकेशन और divisions of students in different groups on the basis of achievement scores और exam scores are, and your options are A गुणात्मक चर का उदाहरण, examples of qualitative variable, B मात्रात्मक चर का उदाहरण या example of quantitative variable, C गुणात्मक और मात्रात्मक चर दोनों है, that is both qualitative and quantitative variables का एग्जाम्पल है, एंड डी दोनों में से कोई नहीं है, नाइदर ऑफ द एबव। तो डियर स्टूडेंट्स ध्यान दीजिए यहाँ पे उपलब्ध परीक्षा प्राप्तांक के आधार पर छात्रों को विभिन्न समूहों में विभाजित करना या क्लासिफिकेशन और division of students different in different groups on the basis of achievement scores या एग्जाम स्कोर्स। जो एग्जाम का अचीवमेंट स्कोर्स जो परीक्षा के प्राप्तांक हैं उसके आधार पर हम जब विद्यार्थियों को अलग-अलग समूहों में विभाजित करेंगे, जैसे मान लीजिए कि 10 से 20 किसने पाया है, 20 से 30 किसने पाया है, 30 से 40 किसने पाया है, इस तरह से अलग-अलग करेंगे तो यहाँ पे क्या हो रहा है, स्कोर्स जो है उसकी क्वांटिटी की बात हो रही है, नंबर्स की बात हो रही है, और नंबर्स के आधार पर हम उसको अलग-अलग समूहों में विभाजित करने जा रहे हैं। इसलिए यहाँ पे क्या होगा, it is example of quantitative variable, यह मात्रात्मक चर का उदाहरण होगा।
So here the B option is the right option. Now the next question, question number 15, प्रश्न संख्या 15. Question is the value of standard deviation for a, uh, for a variable is, किसी चर के लिए मानक विचलन का मान होता है। The value of standard deviation for a variable is, and your options are A is 0, that is शून्य होता है, B is less than 0 या शून्य से कम होता है, C greater than 0 या शून्य से अधिक होता है, and D can be any of the above या उपरोक्त में से कोई भी हो सकता है। तो dear students, the value of standard deviation for a variable is, किसी चर के लिए मानक विचलन का मान होता है। तो मानक विचलन अर्थात यहाँ पे विचलन होना है, वेरिएबल जो ऐसा होता है जो विचलन करे या जिसकी वैल्यू चेंज होती रहे, इसलिए यहाँ पे विचलन का मान जीरो नहीं होगा, जीरो से कम भी नहीं होगा, ये होगा जीरो से अधिक या ग्रेटर देन जीरो, शून्य से अधिक होगा। So here the C option is the right option, शून्य से अधिक और greater than zero. The value of standard deviation for a variable is greater than zero. Now the next question, question number 16, प्रश्न संख्या 16। प्रश्न है the main types of variables are, चरों के मुख्य प्रकार हैं, and your options are A continuous variables और सतत चर, बी डिस्क्रीट वेरिएबल्स या असतत चर, D both of the above या उपर्युक्त दोनों, एंड डी इनमें से कोई नहीं। तो चरों के मुख्य प्रकार क्या है? सतत चर का है, सतत चर है या सतत चर का है, बी है असतत चर या डिस्क्रीट वेरिएबल्स, सी है बोथ ऑफ द एबव और डी है इनमें से कोई नहीं। तो चरों के जो मुख्य प्रकार हैं, the main types of the variables are, वो सतत चर होता है या कंटिन्यूअस वेरिएबल होता है, वो असतत चर होता है या डिस्क्रीट वेरिएबल्स होता है। तो दोनों जो है प्रमुख प्रकार हैं, इसलिए बोथ ऑफ द एबव या उपयुक्त दोनों जो ऑप्शन है, C option is the right option. यहाँ पे जो सी विकल्प है वो सही होगा। Now the next question, question number 17, प्रश्न संख्या 17। प्रश्न है एजुकेशनल क्वालिटीज आर मेजर्ड बाय, शैक्षिक गुणों का मापन होता है, and your options are A by physical measurement या भौतिक मापन के द्वारा, बाय नॉन फिजिकल मेजरमेंट या अभौतिक मापन के द्वारा, C is by both physical and non physical measurement, physical और नॉन फिजिकल मेजरमेंट दोनों के द्वारा होता है, और सी है नाइदर ऑफ द एबव अर्थात नन ऑफ द एबव, दोनों में से उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्या है, जो शैक्षिक गुणों का मापन होता है या एजुकेशनल क्वालिटी जो मेजर हम करते हैं वो भौतिक मापन या फिजिकल मेजरमेंट नहीं होता है। भौतिक और अभौतिक दोनों या both physical and non physical measurement ये भी नहीं होता है। क्या होता है, वह नॉन फिजिकल मेजरमेंट होता है या अभौतिक मापन होता है। So here the B option is the right option, non physical measurement. तो नॉन फिजिकल मेजरमेंट होता है या फिर अभौतिक मापन होता है, क्योंकि हम शैक्षिक गुणों को देख नहीं सकते हैं, बल्कि शैक्षिक गुणों को विभिन्न परीक्षणों के आधार पर उसका मापन करने का प्रयास करते हैं। जो सो, एजुकेशन में, सोशियोलॉजी में, साइकोलॉजी में जो व्यक्ति के अंदर निहित गुण होती हैं, जो विशेषताएं होती हैं, वो फिजिकल नहीं होती बल्कि नॉन फिजिकल होती हैं, अभौतिक होती हैं और उसका हम मापन करते हैं। इसलिए हम कह रहे हैं कि शैक्षिक गुणों का मापन क्या होता है, अभौतिक मापन होता है या नॉन फिजिकल मेजरमेंट होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, दैट इज क्वेश्चन नंबर 18, प्रश्न संख्या 18। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। द क्वेश्चन इज, मापन के स्तर हैं, the levels of measurement are, and your options are A nominal level या नामित स्तर, बी ऑर्डिनल लेवल या क्रमित स्तर, सी इंटरवल लेवल या अंतराल स्तर, and D all of the above या उपयुक्त सभी। तो डियर स्टूडेंट्स, मापन के स्तर, लेवल्स ऑफ मेजरमेंट क्या होते हैं, nominal, ordinal, interval and ratio. तो यहाँ पे देखिए नॉमिनल लेवल भी दिया है, ऑर्डिनल लेवल भी दिया है, इंटरवल भी दिया है, इसलिए यहाँ पे जो डी ऑप्शन है ऑल ऑफ द एबव, यह सही होगा। So here the D option is the right option. Nominal level या नामित स्तर, ऑर्डिनल लेवल या क्रमित स्तर, इंटरवल लेवल या अंतराल स्तर, ये तीनों क्या है, मापन के स्तर हैं। Now the next question, question number 19 या प्रश्न संख्या 19। प्रश्न है, शिक्षा में मूल्यांकन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा यह निर्णय किया जाता है कि किसी चीज की मापित सीमा और परिणाम किसी मापदंड के आधार पर स्वीकार अथवा वांछनीय है या नहीं है। Evaluation in education is the process of judging whether the quantity or extent of something measured is acceptable or desirable in terms of some criteria. Whose statement is? यह स्टेटमेंट या यह कथन किसका है, किसने कहा है कि शिक्षा में मूल्यांकन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा यह निर्णय किया जाता है कि किसी चीज की मापित सीमा और परिणाम किसी मापदंड के आधार पर स्वीकार अथवा वांछनीय है या नहीं है। Who said that evaluation in education is the process of judging whether the quantity or extent of something measured is acceptable or desirable in terms of some criteria? And your options are A. Adams, B. Klausmeier and Goodwin, C. Goods and D. Reimers व Gage. So dear students, it is the statement of not Adams, not Goods, not Reimers and Gage. It is the statement of Klausmeier and Goodwin. यह स्टेटमेंट, यह कथन क्लॉजमेयर एंड गुडविन का है। क्लॉजमेयर एंड गुडविन ने कहा कि शिक्षा में मूल्यांकन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा यह निर्णय किया जाता है कि किसी चीज की मापित सीमा और परिणाम किसी मापदंड के आधार पर स्वीकार अथवा वांछनीय है या नहीं है। According to Klausmeier and Goodwin, evaluation in education is the process of judging whether the quantity or extent of something measured is acceptable or desirable in terms of some criteria. Now the next question, question number 20, प्रश्न संख्या 20। प्रश्न है, किस प्रकार के चर मापन में निकटस्थ संख्याओं का प्रयोग होता है? In which type of variable measurement nearest numbers are used? And your options are A, in the measurement of qualitative variables, गुणात्मक चर के मापन में, B in the measurement of discrete variables या असतत चर के मापन में, C in the measurement of continuous variable या सतत चर के मापन में, and D in the measurement of all types of variables या सभी प्रकार के चरों के मापन में। तो किस प्रकार के चर के मापन में निकटस्थ संख्याओं का प्रयोग होता है? In which type of variables nearest numbers are used? तो गुणात्मक में नहीं, डिस्क्रीट में नहीं, सभी में नहीं, बल्कि that is used in continuous variables या सतत चर के मापन में। In the measurement of continuous variable या सतत चर के मापन में हम जो है किसी भी चर का मापन जो है निकटस्थ संख्याओं का प्रयोग करते हैं जब हम सतत चर का मापन कर रहे होते हैं। In the measurement of continuous variables we use the nearest numbers. जो नियरेस्ट नंबर्स होता है, जो निकटस्थ संख्या होता है, उसका प्रयोग हम सतत चर के मापन में करते हैं। So here the C option is the right option. तो डियर स्टूडेंट्स, इस तरह से हम सभी लोगों ने आज की इस क्लास में, इस वीडियो में जो आपका पेपर है, जो अनिवार्य पेपर है EDUBED – 107 Assessment of Teaching and Learning या शिक्षण एवं अधिगम का आकलन, उससे संबंधित 20 महत्वपूर्ण मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का अभ्यास किया। अगले क्लास में, अगली कक्षा में अन्य 20 महत्वपूर्ण प्लस प्रश्नों के साथ हम जल्द ही मिलेंगे। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching, thanks to all of you. Please like, share and comment on the video. Dear students, आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्किल में, दोस्तों के साथ, मित्रों के साथ, सहपाठियों के साथ शेयर कीजिए, जिससे कि वे भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें, उनका भी अध्ययन कार्य सुचारू रूप से आगे बढ़ सके। और साथ ही साथ आप इस वीडियो पे कमेंट्स भी कर सकते हैं। कमेंट्स के द्वारा यदि आपका कोई बहुमूल्य सुझाव है या कोई प्रश्न है या कोई समस्या है तो आप हम तक पहुंचा सकते हैं। हम आपके प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास करेंगे, आपकी समस्याओं का समाधान करने का प्रयास करेंगे और साथ ही साथ जो भी आपके बहुमूल्य सुझाव होंगे उन सुझावों पर अनुपालन भी करने का प्रयास करेंगे। So please like, share and comment on the video. Also subscribe the channel. Dear students, यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आप प्लेलिस्ट में जाकर के अपने कोर्स से रिलेटेड सभी एजुकेशनल वीडियोज को आसानी से देख पाएँ, ढूंढ पाएँ, सर्च कर पाएँ। इसके लिए ज़रूरी है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ जहां पर सब्सक्राइब लिखा है उसके बगल में घंटी का आकार है, बेल का आइकन है, उस आइकन को प्रेस कीजिए। उसको दबाने पर कुछ ऑप्शंस आते हैं, उसमें से आप आल के ऑप्शन को सेलेक्ट कर लीजिए। इससे यह होगा कि आपके कोर्स से रिलेटेड जितने भी नए एजुकेशनल वीडियोस आएंगे उसकी नोटिफिकेशन, उसकी सूचना आपको समय से मिल जाएगी और आपका कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा। तो dear students, thanks for watching, thanks to all of you. Please like, share and comment on the video. Also subscribe the channel and press the bell icon all. हम सभी लोग अगले क्लास में, अगले वीडियोज में जल्द ही मिलेंगे अन्य 20 महत्वपूर्ण मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के साथ जो कि रिलेटेड होंगे आपकी EDUBED – 107 Assessment of Teaching and Learning या शिक्षण एवं अधिगम का आकलन का जो आपका पेपर है, अनिवार्य पेपर है, उससे। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।